यह हम गौला नदी के किनारे किनारे खंसियों के एक छोटे से गाउं में जा रहे हैं मैं आपको दिखाता हूं बहुत ही शक्रा और पतला रस्ता है जंगलों के बीच से यहां पर आपको नीचे गौला नदी बहती हुए दिखेगी आगे नदी के किनारे जाके मैं आपको वीडियो शूट करके इसका दिखाऊंगा रस्ता बहुत ही खतरनाक है लीच में काफी बड़े बड़े पत्तर दिख रहे हैं बड़ा ही समाल समाल के चलना पड़ रहा है यहां जंगली जानुरों का भी खतर है हम थोड़ी देर में पहुँचने वाले हैं उत्तराकंफिक बहुत ही खूबसूरत से गाहों में जहां कि ग्रामेड कल्चर रिती रिवाज यह सब मैं आपको आगे दिखाने वाला हूँ फिलाल इन जंगली रास्तों का आनन्द लीजिए हमें निस्चित रूप से इस्वर का धन्यबाद करना चाहिए क्योंकि हम परकृती का यह सुन्दर रूप जो आँखों को विस्तमरित कर दे रहा है यह देखिए बहुत ही सुन्दर द्रे से और यह नदी का पानी किसी संगीत कि तरह आवाज कर रहा है कलकल चलचल की आवाज आ रही है जो आप आगे देख पा रहे हैं यह हमारे पीछे कुछ गाओं वाशी जा रहे है नदी को पार करके हमें गाओं में पहुचना है उस पार क्योंकि रस्ता थोड़ी दूरगम है तो हम बीच बीच में आपको दिखाते रहेंगे मैं काफी ठक चुका हूं इसलिए थोड़ी दिर बैट के आराम करता हूं सुद्ध पानी बिल्कुल साफ यह बिल्कुल पीने योग यह पानी है कि आगे रस्ता थोड़ी ज्यादा कि दिक्कतों बरा है कि फिचलन बहुत है इस रस्ते में तो हम समाल समाल के दीरे-दीरे नीचे चलेंगे और अब हम बिल्कुल नदी के किनारे पौह चुके हैं लेकिन अब हमें जूते निकालने पड़ेंगे इस मैदी को पार करने के लिए फहले मैं जूते निकाल लेता हो फिर आगे का वीडियो शूट करके रिखाता हूं आपको अब मैंने जूतों को अपने हाथ में ले लिय है इस लंग बरा रस्ता है कि अ कि अ कि मेरे आगे-आगे कुछ गाहूं वाले जा रहे हैं हमारा समानल्ट के पीछे से कुछ बच्चे हैं जो आ रहे हैं कि अ कि अ कि यह हमारा आज का खाने पिने का सामान लेकि हमारे कुछ गाहूं के बच्चा हैं हमें रिसीप करने के लिए और कुछ गाहूं वासी भी आए हैं जो हमें ले जाएंगे अपने गाहूं पिर एक यह मैं बीचों बीच नदी में आ गया हूं आप पानी यहां पर आप अब नदी को फार कर चुके हैं अब आद्य है और अब यह गाहूं वाले जा रहे हैं मैं उनके पीछे पीछे जाओंगा साम होने वाली है साम हंधेरा होने इस दहीं से पहले हमें पॉँचना है और हम प्रयास करने हैं कि जल्दी से जल्दी पहूंचे और यह वीडियो का ईससा मैं आगे जो है गाहूं में पहुंचने के बाद ही कि सूट करूंगा क्या आगे का रस्ता जंगली है जिसमें जंगली जानवरों का भी खत्रा है तो मैं जरा समल समल के आगे पहुंचता हूं फिर आप लोगों को अगला पुस्सा जो है सूट करके दिखाऊंगा कि अधाया अंदर भी रहती है कि अधाय में मैं कि देखिए नदी के किनारी किनारे जिस रस्ते पर हम जा रहे हैं काफी बालू भरा है कि अधियों हमारे आगे आगे यह गाओं के कुछुछ लोग हैं जो चल रहे हैं इनके पीछे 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 मा जाओंगा किया कि मानी बास्ता ना कुछ बातें कर रहे हैं जो हमारे समझ altri नहीं आ रह beğen वस हम संकेतों के दारा और वैसे ही समझने की कोसिस कर रहे हैं प्राइज दर्टर्ण नो केबड़ा खराईज है शांच दो फिल जागा चेले है शांच वह से हल्गा पुलका पुले जो एकसम भेंगारी पचाता उसी वाद कर रहा है इनने का क्या है जा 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 जए गए पुर्जेर बाद नगार जे सही हो जो को दिक्टा नहीं है क्या है